हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं आपको बताती हूँ कि wing liner के साथ में हम smokey eye makeup कैसे कर सकते हैं colourful smokey eye makeup okay तो आपको सिंपली एक काजल लेना है जो कि ब्लेंडेबल हो इजीली ब्लेंड हो जाए। तो वैसा आपको काजल लेना है, आप कोई भी काजल ले सकते हो। मैंने यहाँ पे पर्पल का काजल यूज़ किया था और इस तरफ से साइड से अपनी आइज़ को स्ट्रेच करके और आपको पतला सा काजल लगा देना है, बिल्कुल लैश लाइन के क्लोज़ क्लोज़ और हल्का सा आपको बाहर की तरफ काजल निकाल देना है। और बिल्कुल सबसे पतला जो आपके पास में ब्रश हो ना, वो वाला लेना है और फिर इसे हल्का हल्का सा ब्लेंड करते जाना है। आप देख सकते हो किस तरह से मैं ब्लेंड कर रही हूँ, बस वैसे ही हल्का हल्का जो आपने लगाया था ना, तो उसकी जो एंड वाली लाइन थी ना, बस वहाँ से आपको इसे ब्लेंड करना है। और उसके बाद में मैंने यहाँ पे लिया है हल्का सा ब्लैक शेडो, ताकि हमारा जो काजल है ना वो लॉक हो जाए वहीं पे, वो बिल्कुल भी स्मज ना हो। तो इस तरह से आपको लगा देना है जैसे मैं लगा रही हूँ। और हल्का सा मैंने यहाँ पे साइड में विंग निकाला है इस तरीके से। तो इस तरीके से आपको भी करना है। और उसके बाद में स्मोकी लुक देने के लिए यहाँ पे मैंने यूज़ किया है मरून शेडो, और उसको मैंने सेम ब्रश से अपनी जो मैंने स्मोकी काजल बनाया था ना उसके ऊपर लगा रही हूँ, ताकि ब्लेंड हो जाए, कोई भी हार्श लाइन नहीं दिखाई दे। तो इस तरह से लगा दिया है। और उसके बाद में एक कोई भी पेंसिल ब्रश लेना है जो कि आपके आई शेडो को ब्लेंड कर दे, तो वो मैंने लिया है। और उसके बाद में बस मैं इसे ब्लेंड करती जा रही हूँ। ब्लेंडिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए ताकि कोई भी ना हार्श लाइन नहीं दिखाई दे। तो बस इस तरीके से जैसे मैं कर रही हूँ वैसे आपको करते जाना है। एक बहुत ही अच्छा आई लुक क्रिएट होगा और ये इतना इजी है ना, लाइक फाइव मिनट्स में आपका कंप्लीट हो जाएगा। अब लोअर लैश लाइन को कंप्लीट करते हैं। सेम काजल मैंने लिया है और लैश लाइन के क्लोज क्लोज मैंने लगाया है और सेम पेंसिल ब्रश से ही मैं इसे ब्लेंड करती जा रही हूँ। ब्लैक शेडो लिया था ताकि ये और भी अच्छे से इंटेंस होके दिखे। और उसके बाद में सेम वही मरून शेडो को मैंने लिया था और नीचे की तरफ लगाया था। जो स्टेप्स हमने ऊपर की तरफ करी थी सेम वही स्टेप मैंने नीचे की तरफ भी करी है। तो एक लुक कंप्लीट हो गया है इसका, दोनों आइज़ मैंने कंप्लीट कर दी है। और अब हम करते हैं काजल एप्लीकेशन। तो लोअर लैश लाइन पे मैं काजल लगाऊंगी और सेम काजल ही मैंने यूज़ किया है, तो काजल बहुत अच्छा है, बहुत ही इजीली ब्लेंड भी हो रहा था। अब मैं अपर वाटर लाइन पे टाइट लाइन कर रही हूँ और आप डिफरेंस देखना कि कितना मतलब मेजर डिफरेंस आता है दोनों आइज़ में जब हम टाइट लाइन करते हैं। तो आप दोनों आइज़ में डिफरेंस देखो, ये वाली आइज़ मेरी कितनी अच्छी ओपन दिख रही है। तो आपको ना अपनी अपर वाटर लाइन जो होती है ना उस पर काजल अप्लाई करना चाहिए, तो इससे आपका आई लुक बहुत अच्छा लगता है। आप सिर्फ ये कर लोगे ना, आई को टाइट लाइन कर दोगे ना वाटर लाइन को, तो भी आपका आई लुक बहुत अच्छा लगता है। तो इस तरह से आपको देखते जाना है और इस तरह से वाटर लाइन पे मैंने काजल लगा दिया है। तो अब मैं दोनों आइज़ पे लगा दूँगी। मुझे ना थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है एक्चुअली अपर लैश लाइन पे मुझे काजल लगाने में, बट इस टेक्निक से मैंने लगाया ना तो बहुत ही इजीली लग गया था। तो आई लुक कंप्लीट हो गया है और मुझे तो बहुत पसंद आया था और बहुत ही क्विकली भी हो गया था। तो आप भी ये वाला लुक ट्राई कर सकते हो, बहुत ही ईजी है और बहुत ही ईजिली हो जाएगा, बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना।